जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पंचायती राज मंत्रालय यानी कि ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी साल 2022 के लिए नई सीधी भर्ती के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए 1500 से भी ज़्यादा नंबर और वैकेंसी के ऊपर भर्तियों के नोटिफिकेशन के साथ साथ ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 15 अक्टूबर 2022 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर पाएंगे। बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के कैसे आप लोग आवेदन कर पाएंगे, इसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पंचायती राज मंत्रालय यानी कि ग्राम panchayat की तरफ से काफ़ी दिनों के बाद नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। अगर आप लोग अपने गांव या ज़िले के ग्राम panchayat के अंदर एक अच्छी सी पोस्ट पर sarkari naukari पाना चाहते हैं तो आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि आप लोग आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरी आखिरी तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम की लगे तो इस वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। दोस्तों आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी को इस वैकेंसी की कुछ खास बातें बताना चाहूँगा जिसके बारे में आप सभी को जानकारी होनी चाहिए। पहली और सबसे अच्छी बड़ी खास बात यह कि आपको 1500 से भी ज़्यादा नंबर वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिलेंगी। दूसरी नंबर ये कि ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी, यानी कि आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे। थर्ड नंबर ये कि मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। और फोर्थ नंबर ये कि एप्लीकेशन फ़ीस भी काफ़ी नॉर्मल सा है और बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के आप लोग आवेदन भी ऑनलाइन तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से कर पाएंगे। वेतन आपको पचास हज़ार प्लस मिलेगा, इसके बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी। काफ़ी अच्छी वैकेंसी आ चुकी है, ऐसा मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा। 15 अक्टूबर 2022 आखिरी डेट है, यानी कि आपके पास आवेदन करने के लिए काफ़ी टाइम बचा हुआ है। तो आप लोग ज़रूर से इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन डाउनलोड करें और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने के बाद ही आप लोग आवेदन करें। तो चलिए चलते हैं, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं और आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा देते हैं। दोस्तों इस वैकेंसी के दो अलग-अलग नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। एक नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आवेदन करने की आखिरी डेट है 15 अक्टूबर और ये जो दूसरा नोटिफिकेशन है इसके अकॉर्डिंग आवेदन करने की आखिरी डेट है 21/10/2022 यानी कि 21 अक्टूबर की।
तो हम लोग दोनों नोटिफिकेशन को ओपन करके देखने वाले हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा पहला नोटिफिकेशन ओपन है, यहाँ पे सीरियल नंबर है, नेम ऑफ the post है, डिपार्टमेंट है, नंबर वैकेंसी है, क्वालिफिकेशन, एज और सैलरी। तो यहाँ पे दोनों नोटिफिकेशन को ध्यान से देखिएगा, किसी एक पोस्ट पे आपको आवेदन करना है तो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो एई की वैकेंसी है in Panchayat Raj and rural development mission Bhagiratha के अंतर्गत यहाँ पे जो है तो वैकेंसी आउट की गई है 62 पोस्ट के लिए। यहाँ पे आपको एई की फिर से वैकेंसी मिलेंगी जो Panchayat Raj and rural development यानी कि ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से वैकेंसी है। पंचायती राज मीन्स की यहाँ पे ग्राम panchayat की तरफ से वैकेंसी देखने को मिलेंगी। दोनों में आवेदन करने के लिए उम्र 18 से लेकर 44 साल की होनी चाहिए और 45,960 से लेकर 1,24,150 रुपये तक का वेतन मिलेगा। यहाँ पे सिर्फ पंचायती राज की वैकेंसी ही नहीं, आपको म्युनिसिपल यानी कि नगर निगम की तरफ से भी वैकेंसियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। काफ़ी सारी वैकेंसी अगर मैं स्क्रॉल करूं तो आप लोग यहां पे देख पाएंगे। यहां तक कि आपको वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से भी वैकेंसियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको इरिगेशन डिपार्टमेंट मिलेगा, it means कि सिंचाई विभाग की तरफ से भी नंबर ऑफ वैकेंसी हैं और साथ ही साथ यहाँ पे ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट यानी कि जल विभाग की तरफ से भी वैकेंसी देखने को मिलेंगी। यहाँ पे देखिए आपको transport road and buildings department आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगर आप लोग नीचे आएंगे जहाँ पे आपको टेक्निकल ऑफिसर की वैकेंसी मिल रही है। यहाँ पे देखिए आपको technical officer, junior technical officer भी Panchayati Raj and rural development mission Bhagirath यानी कि यहाँ पे आपको जो है तो ग्राम panchayat और रूरल डेवलपमेंट यानी कि ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से जूनियर टेक्निकल ऑफिसर की वैकेंसी है, जहाँ पे वेतन बत्तीस हज़ार आठ सौ दस रुपये से लेकर छियानवे हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये का है और एज 18 से लेकर 44 साल की रखी गई है। इसके बाद नीचे आएंगे तो और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट के अंदर बहुत सारी वैकेंसी हैं। पंचायती राज एंड रूरल डेवलपमेंट, इसके बाद म्युनिसिपल यहाँ पे आपको मिल जाएगा, कॉर्पोरेशन और इरिगेशन डिपार्टमेंट यानी कि सिंचाई विभाग के अंदर भी वैकेंसी है। साथ ही साथ transport road and building department है जहाँ पे टोटल 399 वैकेंसी हैं। अगर इसको स्क्रॉल करें और ऊपर आएँ तो फर्स्ट नंबर के अंदर आपको 434 वैकेंसी मिलेंगे। It means कि 7 से 800 प्लस यहाँ पे आपको वैकेंसी देखने को मिल रही हैं। इसके बाद दूसरा नोटिफिकेशन भी है, उसको भी ओपन करते हैं ताकि आपको क्लियरली जो है तो जानकारी मिल सके। तो दोस्तों हमारा दूसरा नोटिफिकेशन भी ओपन हो चुका है। जनरल रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन है P R and R D. It means कि यहाँ पे आर डी यानी हो गया आपका रूरल डेवलपमेंट और यहाँ पे आपका जो पी आर है इसका मतलब है पंचायती राज, यानी कि पंच-, पंचायती राज और rural development department mission Bhagiratha के अंतर्गत ये 1500 प्लस वैकेंसी निकाली गई हैं। अगर आप पिछली वैकेंसी जो कि 800 प्लस हैं और इनको 1500 प्लस को जो काउंट करें तो ये आपकी काफ़ी ज़्यादा नंबर वैकेंसी हो जाती हैं। ऑलमोस्ट 2400 प्लस वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद अगर आप लोग नीचे आएंगे फिर से आपको P R and R D यानी कि यहाँ पे आपको रूरल डेवलपमेंट के साथ पंचायती राज डिपार्टमेंट की वैकेंसी भी देखने को मिलेंगी।
एज यहाँ पे अठारह से चौवालीस साल है और चौवन हज़ार दो सौ बीस रुपये से लेकर एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ तीस रुपये तक का वेतन है। काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट है जिनको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप लोग चेकआउट कर पाएंगे। यहाँ पे आपको इरिगेशन डिपार्टमेंट यानी कि सिंचाई विभाग भी मिल जाएगा, जल विभाग भी मिल जाएगा। अगर आप लोग नीचे आएंगे तो आपको एक हज़ार पाँच सौ चालीस यहाँ पे यानी कि पंद्रह सौ चालीस नंबर वैकेंसी भी मिल जाएंगी, यानी कि काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप लोग पंद्रह जो है तो दस तक आवेदन कर पाएंगे। तो मतलब कि इनके कहने का मतलब ये है कि पंद्रह अक्टूबर तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। जो डिटेल नोटिफिकेशन इन्होंने बोला है कि पंद्रह नौ को जो है तो पंद्रह सितंबर को आ जाएगा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। इसी तरह के नोटिफिकेशन को आगे भी दिखाएंगे। डेट्स आप लोग देख सकते हैं बाईस नौ दो हज़ार बाईस यानी कि बाईस सितंबर से लेकर पंद्रह दस दो हज़ार बाईस यानी कि पंद्रह अक्टूबर तक आपको आवेदन करना होगा। वीडियो में बने रहिएगा, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी भर्ती 2022 के बारे में। काफ़ी नया नोटिफिकेशन है, आपको दिखा दिया, नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। दो अलग अलग नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। एक नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आवेदन करने की आखिरी डेट पंद्रह अक्टूबर है, जहां पे आपको आठ सौ प्लस वैकेंसी मिल रही है। और यहां पे हमने दूसरे नोटिफिकेशन को कवर किया है जिसकी आखिरी डेट पंद्रह अक्टूबर है। यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ चालीस यहाँ पे आपको नंबर ऑफ वैकेंसी मिल रही है। पहले नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग इक्कीस अक्टूबर तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा वेतन भी यहाँ पे पंद्रह सौ चालीस पोस्ट के लिए चौवन हज़ार दो सौ बीस रुपये पर मंथ से आपको मिलेगा। ऑनलाइन तरीके से आपको आवेदन करने होंगे और मेल एंड फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब भी मिल जाएगी और आप लोग यहाँ पे अठारह से लेकर चौवालीस साल के कैंडिडेट आवेदन भी कर पाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। अगर आपको आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चलिए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का और बाकी सारी डिटेल में जानकारी देखने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा तो क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। यहां पे आने के बाद आप लोग देख सकते हैं Panchayati Raj and rural development department यानी कि ग्राम panchayat और ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से भर्ती है दो हज़ार बाईस के लिए। अधिक जानकारी के लिए आप लोग सरकारी रिजल्ट डॉट ट्रिपल ओ की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाके सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक हज़ार पाँच सौ चालीस नंबर वैकेंसी मिल रही है, जहाँ पे आपको ए डबल ई की पोस्टें देखने को मिलेंगी। इसके अलावा बात करें उम्र के बारे में तो कम से कम अठारह और अधिक से अधिक चौवालीस साल के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। अप्लीकेशन फीस आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगी। Top five government job today की लिस्ट है, क्लिक here पे क्लिक करके जिस किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए एलिजिबल हैं आवेदन कर सकते हैं। आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है Panchayati Raj and rural development department होने वाला है।
इसके बाद अगर हम बात करें कौन-कौन से राज्यों से आप लोग आवेदन कर पाएंगे तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, भारत के सभी राज्यों से आप लोग आवेदन करने के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। बात करें वेतन के बारे में तो वेतन आपको चौवन हज़ार दो सौ बीस रुपये से लेकर एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ तीस रुपये पर मंथ का प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपका एजुकेशन है, जहाँ पे मैट्रिकुलेशन और इंटरमीडिएट के साथ आपके पास ग्रेजुएशन यहाँ पे डिग्री होनी चाहिए। आपको आखिरी डेट से पहले कैसे भी करके आवेदन फिल कर देने हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपके डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेंगे, फोटोग्राफ और सिग्नेचर, और आपका जो सिलेक्शन है वो एग्ज़ाम और इंटरव्यू के बेस पे होना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे, जहाँ पे क्लिक करके आप लोग सारी जानकारी चेकआउट कर सकते हैं। तो आप लोग यहाँ से जानकारी देखिए। अगर आपका आवेदन करने का मन है, एलिजिबल और इंटरेस्टेड है तो इस वीडियो के लिए 300 लाइक का टारगेट कंप्लीट करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।